अगर आपको शेयर मार्केट में करोड़पति बनना है तो आपके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन है कि आपको ढेर सारा पैसा दे दिया जाए, वो भी जीरो परसेंट इंटरेस्ट पे। है ना कमाल की बात कि जीरो परसेंट इंटरेस्ट पे ढेर सारा पैसा मिलेगा और उस पैसे का इस्तेमाल करके आप जितने चाहे उतने पैसे बना सकते हैं और वापस उसको जहां से आपने लिया उसको वापस भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको खेल होगा जीरो परसेंट सस्ती उधारी का, और ये खेल जो है कभी-कभी आपको करोड़पति बना देगा और यही खेल जो है कभी-कभी आपको इसके उलट यानी रोड पर भी ला देगा। तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ही स्ट्रेटेजी के बारे में जिसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जा रहा है और उसकी वजह से जो करंट क्राइसिस है, यानी जो मार्केट में डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, जिसके मार्केट में बहुत ज़्यादा सुर्खियां बन रही है, जापान की क्राइसिस, उसके बारे में भी नजर डालते हैं कि आखिर हुआ क्या है। सबसे पहले बात करते हैं Carry Trade की। Carry Trade क्या होता है? Carry Trade मतलब क्या होता है कि आप क्या करते हो, यानी जो फॉरेक्स में ट्रेडिंग करते हैं, आपको पता है फॉरेक्स में Currency ट्रेड की जाती है, जिसमें हर स्टेट की, हर सॉरी हर कंट्री की करेंसी को ट्रेड किया जाता है। इसमें एक सस्ती कंट्री जिसका जो आपकी करेंसी भी कमज़ोर हो और प्लस वहाँ पे इंटरेस्ट रेट भी कम हो, तो वहाँ से पैसे को बोरो किया जाता है, यानी वहाँ से उधार लिया जाता है और फिर उसी पैसे को किसी ऐसी कंट्री में इन्वेस्ट किया जाता है जहाँ पे हमें एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है। तो इसको बोलते हैं Carry Trade. अब अगर अब मैं इसको रिलेट करूं करंट जो क्राइसिस हुई, अगर आप देखेंगे कि जापान का इंडेक्स जो है, जापान का शेयर मार्केट बहुत ज़्यादा क्रैश हुआ, उसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न क्या आ रहा है? उसके सबसे पीछे सबसे बड़ा रीज़न यही हो रहा है। कारण क्या है कि अगर आप देखेंगे पिछले सत्रह सालों से जो जापान की पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग उनका जो इंटरेस्ट रेट जीरो परसेंट है। हाँ गाइज, आपको जान के यकीन नहीं होगा कि उनका इंटरेस्ट रेट जीरो परसेंट है। That mean zero percent पे आपको यकीनन पैसा मिलेगा जापान से और उसका आप इस्तेमाल कहीं पे भी किसी भी मार्केट में कर सकते हैं। इस केस में क्या हुआ कि जो भी फॉरेक्स ट्रेडर है या जो करेंसी में ट्रेड करते हैं, उन्होंने क्या किया, जापान से जीरो परसेंट पे एन, उनकी जापानी जो करेंसी है उसको एन बोलते हैं, वहां से उन्होंने फॉरेक्स कैरी किया। अब उस पैसे को क्या किया, उस पैसे का इन्वेस्ट उन्होंने यूएस डॉलर में किया। अब नॉर्मली यूएस डॉलर जो है काफ़ी स्ट्रांग है कंपेयर टू एन। तो उस केस में क्या होता है कि अब जब लास्ट सिक्सटीन सेवनटीन ईयर से जापान ने इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाया था, इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा जो फॉरेक्स ट्रेडर है वहाँ से करेंसी को बाय किया और उसको यूएस में, क्योंकि यूएस में जो है रिटर्न काफ़ी अच्छा था, ऑलमोस्ट फोर परसेंट का करेंसी में उनको रिटर्न मिल रहा था ईयरली। तो आप सोचो जहाँ पे जीरो परसेंट है वहाँ पे फोर परसेंट का रिटर्न मिल रहा था, काफ़ी अच्छा होता है। अब इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि होता क्या। आप दो हफ्ते पहले जो जेपीवाई यूएसडी यानी जापानीज येन और यूएसडी का जो रेट था वो था almost one sixty rupee, one sixty, and that means एक डॉलर का जो कॉस्ट था जापानीज येन था वन सिक्सटी का। अब मान लीजिए एक ट्रेडर ने सोलह सोलह सौ यानी सिक्सटीन हंड्रेड जेपीवाई जो है यानी जापानीज येन जो है वहां से उधार लिया और उसको वापस कन्वर्ट किया किसमें, उसको कन्वर्ट किया यूएस डॉलर में। तो उसके पास टोटल आए हंड्रेड डॉलर रुपीज, क्योंकि उसका जो रेट था सिक्सटी वन सिक्सटी रुपीज आपका रेट था जापानीज येन का। क्लियर। अब क्योंकि उसको प्रॉफिट क्या हो रहा था, क्योंकि अगर उसने वहां पे जीरो परसेंट पे उठाया और यहाँ पे यूएस मार्केट में इन्वेस्ट किया, अब यहाँ पे आफ्टर वन ईयर जो करेंसी में उसको ऑलमोस्ट रिटर्न मिल रहा है फोर परसेंट का। That means क्या हुआ कि आफ्टर वन ईयर जब पैसा वहां से विड्रॉल किया तो उसको विड्रॉल हुआ one hundred four dollar. Clear. अब वन 104 डॉलर को वापस जापानीज इन में कन्वर्ट करेंगे जिसकी कॉस्ट वन सिक्सटी रुपीज़ थे, तो उसके अकॉर्डिंग जो अभी कॉस्टिंग आएगी वो आएगी sixteen thousand six hundred forty rupees. That means six thousand six hundred forty yen. That means क्या हुआ कि सोलह सौ रुपये येन तो हमने उधार लिया था, उसको चुकाने हैं, उसके चुकाने के बाद हमें छः सौ चालीस रुपये का प्रॉफिट यानी छः सौ चालीस येन का प्रॉफिट हो रहा है। और वापस छः सौ चालीस रुपये का वापस आप डॉलर में कन्वर्ट करेंगे तो आपको फोर परसेंट का प्रॉफिट यानी फोर डॉलर का प्रॉफिट आपको देखने को मिल रहा है। ये यही खेल हुआ है जापानीज येन में और यूएस में। अब हुआ क्या है, रिसेंटली जो चेंजेस आपको देखने को लास्ट कपल ऑफ वीक्स से जो चेंजेस देखने को मिले कि अचानक से बैंक ऑफ जापान ने इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज किया है। अब यहीं पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ गई। जिन इन्वेस्टर्स ने करेंसी को यहाँ से बाय किया था या बोरो किया था जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट पे, अचानक से इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से इनमें खलबली मच गई। क्योंकि मैं स्टार्टिंग में क्या कहा था, ये स्ट्रेटजी आपको करोड़पति बना सकती है तो ये स्ट्रेटजी आपकी रोडपति भी बना सकती है। तो अब आपने बारो यहाँ बोरो यहाँ से किया, अचानक से यहाँ पे इंटरेस्ट रेट बढ़ने लगे। That means आप जो आपने जीरो परसेंट पे बाय बोरो किया था, अब आपको उसके बदले में इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। तो वो इंटरेस्ट की वजह से क्या हुआ, अब वहाँ पे जो जो लोगों ने जापानीज येन को यूएस मार्केट में इन्वेस्ट किया हुआ था वहां से विड्रॉल करके वापस इसको रिफिल करने लगे। क्लियर? एग्जांपल में इसको आप और अच्छे समझ में आएंगे आपको। जो जापानीज येन और यूएस डॉलर का जो रेट था इसको 160 था, वो अभी बात कर रहे हैं 143, यानी यानी कि जापानीज जो करेंसी है येन जो स्ट्रांग हुई है। That means जो पहले 160 येन मिल रहा था वन डॉलर का, अभी मिल रहा 150 था। तो सेम वापस से उसी हंड्रेड डॉलर को अगर वापस से कन्वर्ट करेंगे यूएस जापानीज येन में तो आपको fourteen thousand four hundred fourteen thousand eight hundred seventy two rupees का उसकी वैल्यू आएगी। That means आपको क्या है, आप शॉर्ट हो गए हैं। जो आपको पहले sixteen thousand six forty rupees आपको मिल रहे थे, सिक्स थाउजेंड सिक्स फोर्टी एन आपको मिल रहे थे, अब उसकी जब मिलेंगे आपको fourteen thousand eight hundred seventy two yen, यानी कि एक ट्रेडर को one thousand one hundred twenty eight yen का लॉस हो रहा है। अब इसी लॉस की वजह से जितने लोगों ने वहां पे पोजीशन लॉन्ग की बना रखी थी, उन्होंने फटाफट अपनी पोजीशंस को अनवाइंड करना शुरू कर दिया, ताकि उससे आसानी जल्दी से जो है जापानीज येन की जो करेंसी उन्होंने बोरो किया था उसको वापस किया था। क्योंकि अगर वापस नहीं करेंगे तो फिर और ज़्यादा उनको प्रॉब्लम बढ़ जाएगी और उनके लॉस होने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। अब जब लोग करेंसी को विड्रॉल करने जाएंगे तो फिर मार्केट में लिक्विडिटी की शॉर्टेज भी होने लगी, और इस, इस लिक्विडिटी के शॉर्टेज होने की वजह से भी मार्केट में मूवमेंट या वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाएगी। तो अगर आप ग्लोबल इंडेक्स का ग्लोबल का अगर आप विक्स देखें तो काफ़ी इंक्रीज किया हुआ है। लेकिन जो ये ट्रेड करते हैं वो ज़्यादातर हेज फंड्स करते हैं, क्योंकि बड़े बड़े कम बैंक से आपको लोन आसानी से नहीं मिल जाता नॉर्मल इन्वेस्टर को, तो ज़्यादातर हेज फंड्स जो होते हैं वो इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन वो हेज फंड्स होते हैं जो हेजिंग करके काम करते हैं, तो उसकी वजह से उन्हें लॉस ज़्यादा नहीं होता है। तो अगर आप भी ट्रेडिंग करना चाहते हैं और इस मैदान में कूदना चाहते हैं तो पहले तो आप समझिए इसके रिस्क के बारे में, फिर समझिए, फिर आप एंटर करिए। और साथ में हेजिंग आप जरूर करिए, बिना हेजिंग अगर आप ट्रेड करेंगे तो आपको प्रॉब्लम्स हो सकती है, आपको बड़े लॉसेस हो सकते हैं। तो गाइस ये थी डिटेल एनालिसिस वीडियो आपके जापानीज येन के बारे में कि आखिर येन की कहानी क्या है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसके लिए एक लाइक तो जरूर बनता है। साथ ही अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिस ना हो। और हाँ, अगर आप इन्वेस्टिंग करना स्टार्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सैमको का लिंक दिया हो, जहाँ पर क्लिक करके आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं और आप आपकी इन्वेस्टमेंट जर्नी अभी से स्टार्ट कर सकते हैं।